हेलो फ्रेंड्स, आज बनाएँगे Chane ka Sattu, जो गर्मियों में बड़ा शीतल होता है, प्रोटीन से और मिनरल से भरपूर होता है, डाइजेस्टिव टॉनिक है। तो इसमें हम लेंगे भुने हुए चने 50 ग्राम, 50 ग्राम भुने हुए चने और जीरा 50 ग्राम भुना हुआ पाउडर करके रख लो। इस पाउडर में से एक चम्मच 50 ग्राम चने में मिलाकर मिक्सी में डालें और उसको 2 चम्मच कुटी हुई धागे वाली मिश्री भी डालकर अच्छी तरह चलाएं, पीसकर पाउडर तैयार कर लें। इस पाउडर को निकालकर मिक्सी से किसी बाउल में रखें और उसके अंदर एक गिलास उसको वापस मिक्सी में डालकर आधा गिलास पानी डालकर पुदीने के पत्ते 10 12 15 जितना आप सह सकते हैं। ये बैक्टीरिया के लिए बहुत अच्छे होते हैं। बैक्टीरिया अंदर हैजे के वगैरह, ये गर्मियों में होने वाले डायसेंट्री वगैरह के बैक्टीरिया को मार देता है। तो मिक्सी में दोबारा से चने का पाउडर, जीरे का पाउडर और मिली हुई मिश्री, आठ दस दस बारह पत्ते धनिए के, इनको डालकर एक कप पानी डाल लो और फिर ज़ोर से चलाओ तो पतला पेस्ट बन जाएगा। अगर गाढ़ा लगता है तो इस पेस्ट को निकाल कर गर्म करके ठंडा किया हुआ दूध, दूध नहीं पसंद है तो एक कप पानी मिलाकर स्वाद से पिएं। अब इसमें अगर आप चाहें तो एक चौथाई चम्मच काला नमक का पाउडर भी मिला सकते हैं, खट्टा मीठा स्वाद हो जाएगा। बीपी पेशेंट्स हैं, हाई बीपी के, वो काला नमक ना मिलाएं और जो शुगर पेशेंट्स हैं वो मिश्री ना मिलाएं, वो काला नमक मिलाएं। ये बड़ों की मात्रा है। 7-8 साल से लेके 18 साल तक के उम्र के आधी मात्रा में यूज़ करें। ये गर्भवती महिलाओं के लिए भी बहुत अच्छा है और दूध पिलाने, पिलाने वाली माताओं बहनों के लिए बहुत अच्छा टॉनिक है। तो दोस्तों, मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना ताकि मोटिवेशन मिले मुझे और मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर आपकी सेवा में हाजिर हो सकूं। धन्यवाद।